क्रांतिकारी जभिम साथियों, साथियों मैं सूरज कुमार बौध जैसा कि सब जानते हैं कि 124th constitutional amendments bill has been passed in लोगसभा seeking to provide reservation in educational institution and government jobs to upper caste government कह रही है कि वो weaker section को reservation दे रही है पर मेरा अपना मानता है कि 7-7, there is no difference of upper caste, lower caste, economic based upper caste, something else सबसे पहली बात है कि वो समण इसलिए है क्योंकि word बेवस्था में उच्छदर दरजे के माने जाते हैं उनको सिक्छा, संपत्ति, स्वास्त, अस्त्र, सरस्त्र, मान, सम्मान, स्वाविमान सब पर उनका 16 पदिकार रहा है इसलिए वो सवरड कहे जाते हैं अब सबाल है कि क्या सवरड भी कमजोर हो सकता है बिल्कुल नहीं हो सकता है दूसरा गवर्मेंट कर यह अपर कास्ट के लोगों को इसका मतलब गवर्मेंट खुद मान रही है कि there are many caste जिसे आप lower caste कह सकते हैं जिसे आप नीच जाती कह सकते हैं वो उनका एक जो धार्मिक चरित्र है जो धार्मिक के नाम पर 1160 की हैं आज हमारे सामने सरयाम दिखा रहे हैं हम सबको यह समझने की जरोत है कि जब यह मुल्क आजाद हुआ उससे पहले 1931 में पहली बार जो है जनसंख्या की गड़ना के लिए एक टीम बनाई गई थी और 1931 में अंग्रेजों की हुकूमत में जनगड़ना हुई थी उसके बाद से अभी तक जनगड़ना नहीं हुई 1953 में पंडिचवाल नहरू ने अपने सरकार के दवरान जब उनकी अपने सरकार हुआ करती तो उनका काका कालेलकर की समित्य बैठाई थी और वो जो पूरा आयोग था वो जो पूरा कमीशन था वो यह जाज कर रहा था कि इस मुल्क में सोसल बेस पर और एजुकेसनल बेक बेसिस पर बैकवर्ट क्लासेस की संख्या कितनी है लेकिन जब काका कालेलकर की रिपोर्ट आती है दसरवर रिपोर्ट बहुत ही चौकाने वरा रहता है वह रिपोर्ट जब यत्य करता है कि इस मुल्क में जो सोसीत वंचीत पिछड़े लोग है उनको जब ज़ादा अधि जिकार मिलेगा तो नहिरू ने उस पूरे रिपोर्ट को थंडे बस्ते में भर दिया गाहे बगाहे प्रतिरोध होता रहा मानेवरकांसी राम साब कांदुलन दिरे-दिरे जमीनी अस्तर पकड़ रहा था करपूरी ठाकुर साब कांदुलन अपने आप में खड़ा हो रहा जो तमाम इस मुल्क के बहुजन चिंतक थे जो जाती आधारित जिनका सोसड हुआ है उसके पक्ष में जो लोग खड़े थे उनका अपनाई कांदुलन बहुत मजबूती से पकड़ रहा था इसलिए जब नहरू को लगा कि काका का लेलकर रिपोर्ट लागु कराया जाने क लोग तेजी से मांग शुरू करेंगे तो नहरू ने क्या किया है 1978 में 1978 और 79 में उन्होंने वीपी मंडल साथ के नित्रित में सोसली आयंज एजूकेशनली बैकवर्ड क्लासिस की संख्या जानने के रिए एक आयोग बनवाया उसकी रिपोर्ट आती है 1980 में लेकिन 1980 में जब रिपोर्ट आती है तो वो लोग जब उनको लगता है कि नहीं OVC को 52% आरक्षण मिलेगा और 85% समाज एक जूट होने लगा है तो नहरू ने उस पूरे रिपोर्ट को फिर ठंडे बस्ते में डाल दिया लेकिन मानिवर साहब के अंदोरण को धन्यवात कीजिए बिपी मंडल साहब के नेतरित्यू को धन्यवात कीजिए और इस मुल्क में जब समाजवादी धड़ा और जो तमाम समाजिक नाय के नाम लोग खड़े होने लगे, तब जो है, सरकार जुखती हो इने जराई, अन्तिम में 1990 में वो रिपोर्ट लागू की जाती है, करीब 92 में हमको OBC को रिजर्वेशन मिलता है, जो सुप्रीम कोट ने अपने इंदरा सानी के केस में सुप्रीम फोर्ट ने जजमेंट सुना दिया, कि there shall be 50% of ceilings, हम कहरें सुप्रीम फोर्ट ने जब 50% का ceilings दिया, सुप्रीम फोर्ट ने वहीं प्रूफ कर दिया कि नहीं, बैकवर्टनेस का बेस होगा, वो सोसल और एजुकेसनल नहीं होगा, बल्कि उसके साथ ही एकॉनमिक बेस पर होगा, जबकि अपना कहता है कि रिजर्वेशन इस गिवन फार अडवांस्मेंट आप सोचली आंज एजुकेसली बैकवर्ट क्लासे एंट्टू सेटूल कास्ट और सेटूल ट्राइब्स, मैं कराऊं सुप्रीम कोर्ट ने पहली बार जब 50% की सीलिंग लगाई थी, जैने 52% रिजर्वेशन दे काम्याब तो नहीं हो पाया है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट और सरकार अपने चाल चरीतर से उनका हक बचा लिया, उनका हक बचा लिया मतलब हमारे हक को खाने का उनका पूरा इचाचते दिया, लेकिन आज वह अंदूलन फिर जमीनी धरातल पर पकड़ता चला रहा है, जब स बहुत मजबूत नहीं पकड़ पाई थी, this time, constitution is being derailed at the feet of Brahmanism, this time, democracy is being derailed at the feet of Manuadi forces, and so we, the people of India, we the Bahujan community, सवाली नहीं कर रहा है, कोई विरोध प्रदर्सनी नहीं हो रहा है, क्यों होगा, हमारे समाज के जो आका है, वो समर्थन करके बैठे है, नहीं समर्थन की है, समिधान नहीं पढ़े हैं, क्या, और अगर समिधान पढ़े हैं, तो दलाली करने की आदत पढ़ गई है, क्या, मतलब, अगर आप भारती समिधान पढ़ेंगे, article 15 इस पस्ट करता है, कि there shall be no discrimination on the basis of religion, race, cost, sex, place of birth, or something else, फिर भी, गर सबका पहमाना किया पढ़ेंगे, वो इस पस्ट करता है, अपना constitution जो है, constitution allows वली, four classes, cellular caste, cellular tribes, backward classes, and Anglo-Indians, यह चोधा, classes के बाद, पाच्वा classes कौन सा आ रहा है भी है? कुल मिला करके, आपका समिधान खत्रे में है, कुल मिला करके, यह है, आरक्षड के वल छोटा सा सवाल नहीं है, यह बहुत बड़ा सवाल है, आपको थैंक्स कहना चाहिए, बाम सेफ के राष्टे अद्धेक्ष, मानि मामन मेशराम साब को, भारती मुलनिमासी संग्ठन के राष्टेस देक्ष, इंजिनेर्डी प्रकास गोतम साब को, भाई जिगनेस मेवनी को, मिटकराइट पाचिया फिंजिया के विजेमानकर साब को, ते जस्वी भाई को, और सबसे जाद अगर किसी को थैंक्स देना चाहिए, तो असुदू नवैसी साब को थैंक्स देना च किया, वैसी साब को धन्यवाद इसलिए देना बनता है कि वैसी साब ने इस पस्ट कहा, इस बिल इस फ्रॉड ऑन कास्टिटूशन ऑफ इंजिया, इट इस अन इंसल चु डाक्टर भीम राउम बेटकर, यह बाबा साब का अपमान है, वह लोग जो इस एंची बहुजन बि हमको लीडर चाहिए, रीडर नहीं, यह बात बाबा साब अमेटकर से हमको सीखनी के जरूत है, और बहुजन समाज के नेताओं को यह समझ ले जाने के जरूरत है, कि जो मिशन है ना, किसी के बाब की बपौती नहीं होती है, बहुजन समाज के लोग रुटमी मुला की करना बंद करिये मिसन का, हम भारत चला भी सकते हैं, यह बात आगाह कर देना चाहता हूं, बहुजन समाज के उननेताओं से, जो लोग समिधान पढ़े नहीं हैं, और समिधान पढ़े हैं, तो समिधान के साथ सरयाम मजाग कर रहे हैं, और नरेंदर मोधी के साथ खड़े ह हैं, जो लोग हम को और आपको, जो लोग मिसनरीयों को, जो लोग करांतिकारीयों को सरयाम गाली देते हैं, विविशर कहके, साहब तो हम लोग रामर हैं, हम लोग हिर्ड़े कशब हर्दोही की विरासत है, हर्दोही हैं, हर्दोही जिले के तमाम जो महान विराशत रही है, एक खर्दोई समराज थी, महाराजा हिरडएक अशप के हरिद्रोही हैं, हम लोग समझहोता नहीं करते हैं, और जो लोग मिसन के साथ समझहोता करते हैं, उनको एस समझनी की जो रहते हैं, मानिवर सहाब एक बात कहा करते थे, वह बात बहुत गंभीर थी, किसी धान त्विहि अब इस समाज को तै करना है, उसे लीडर चाहिए या रीडर, अब इस समाज को तै करना है, उसे दलाल चाहिए या फिर लाल, यह सवाल मैं आपको उपर छोड़ता हूँ, और हाँ, अगर आप लोग इसके खिलाफ हैं, तो समाजी का अंदूल मजबूत रही हमारे राजने जो करने दीजे, एक समाज आएगा, जो उनकी अकल अपने ठीकाने आएगी, नहीं आएगी तो समाज खुदी उनका अकल ठीकाने लगा देगा, अच्छे एच्चो को लगा दिया है, आज के तमाम स्वार्थी नेता की स्खेत के मूली है, जै भीम, जै भारत नेशनल दस्तक को देखने वालों से अपील है कि वह नेशनल दस्तक के सपोर्टर फिर में के बहुत जरूरी है कि हर ख़बर को शेर करे, लाइक करे, कमेंट जरूर करे